next question CDP का 2023 का which of principle of development is illustrated by the following statement अब statement पर focus करना है उसके इलावा पर focus नहीं करना children who are deprived from conducive environment for learning language in their early year have some difficulty in picking language in later life एक period में अगर language का अच्छा environment नहीं दिया गया है सीखने के लिए तो बाद वाली में उसी language जांकि सी और language को सीखने के लिए बच्चा difficulty face करता है जो बच्चे अपने शुरुवाती वर्षों में भाशा सीखने के लिए नकूल वातावरन से बंचित रहते हैं उन्हें बाद में जीवन में भाशा चुनने में थोड़ी कठनाई पैदा होती है क्योंकि इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ वर्षों में language को अच्छी तरह से सीखा जा सकता है वैसे अगर ये भी question पूछा जाता है तो वो early childhood की definition childhood की आती है late childhood की बीच में शामिल है very sensitive period तो यह option क्या है development is a disorderly नहीं disorderly इस statement में ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि एक period में नहीं सिखाया गया तो बाद में सीखना difficult है तो यह prediction बता रहा है prediction नहीं है यह prediction क्या है कि अगर दस बच्चे हैं उनको जो है 9-10-11 साल के बच्चे हैं उनको English अच्छे से नहीं सिखाई गई school में जहां family में अच्छे जो teacher नहीं मिले है न तो बाद में उनको बाद वाली life में English सीखने में परशानी ज्यादा होगी as compared to those जिननों ने को 8-9-10 सालों में अच्छे teacher और अच्छी family अच्छे English वाले जो वातवरन वाले लोक मिले हैं there is a sensitive period यह साफ दिखाई देता है early year sensitive period यही बात है early year sensitive period वो कौन सा है childhood period है language development इसको टिक लगाके चलते हैं language and cognitions are complexly interrelated yes language and cognition related है यह ठीक है लेकिन यहां पर ऐसी कोई बात cognition की तो की नहीं है सिर्फ एक age की बात की है कि इस age में अगर early age में नहीं सिखा होगे तो later age में difficulty होगी तो इससे later नहीं है that is why यह cross हो जाता है development is development of languages totally totally work को मैंने underline किया और tag word की वीडियो में बताया भी है कि जब excessive time आती है उस पर शक करना है कि यह गलत हो सकता है और इसके गलत के chance बढ़ गए जब इसनोंने सिर्फ genetics लिखा है genes heredity parents conception के वक्त जो parents से trait मिलते हैं उनमें भाशा आ जाती है न यह बात different है कि चो मस्की ने language acquisition device को gene से heredity से जोड़ा है पर यह ऐसी कोई बात यहाँ पर नहीं है that is why best answer is sensitive period एक बता दूँ एक study भी हुई है कि कुछ लोग जो Canada America के लिए shift हो गए उनमें से मान लीजिए यह Canada America है यह लोग जो हैं बहुत छोटे हैं और यह childhood के हैं यह later childhood के हैं यह adult cent के हैं और यह बज़ूर्ग हैं और यह last वाले ज्यादा बज़ूर्ग है यह adult है यह बज़ूर्ग है अब यह जो लोग थे यह इस एज तक अडोल सेंट अरली अडोल सेंट तक के और चाइल्ड हुड के इन्हों ने जाके Canada America जो थी English जल्दी सीख ली और effectively सीख ली देखिए मैं स्पीड की बात कर रहा हूं स्पीड जल्दी सीख ली और quality की बात हो रही है quality जल्दी सीख ली एस कंपेर टू इनके क्योंकि इन्हों ने ये इंडिया में रहे और इनको इंग्लिश अच्छी का एंवार्मेंट नहीं मिला इनको जाते ही उस पीरिड में एंवार्मेंट मिलका है that is why वह सेंस्टिव पीरिड में इन्हों ने इंग्लिश का experience किया और speed से और quality लर्न कर ली that is why उसके बाद adult हो जाते हो तो IELTS करना ये वगेरा करना difficult हो जाता है बच्चे को early year में that is why English medium school को हम ज्यादा prefer करें लेकिन basic कारण ये research शायद ना पता हो ना नेक्स्ट है read the following statement and choose the correct option teacher should ask a student to identify their own examples and non-examples of concept for strengthening the concept एक स्टूडन ने मेरे में को कहा कि सर थियूरी तो ज्यादा आई नहीं मैंने का थियूरी आई है हमेशा थियूरी में से ही इनका हर option का based fundamental research और थियूरी ही होती है अब इस जब भी इसको हम पढ़ते हैं बार बार बढ़ ना तो यह c a m में से उठाया गया question है concept attainment model अच्छा यह किसकी थियूरी पर ब्रूनर की थियूरी पर based है जिसे discovery learning discovery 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 learning कहा जाता है ठीक है तो यह concept attainment model क्या कहता है कि बच्चे के सामने examples and non-examples present करो इसमें सिर्फ यह कहा है कि teacher should ask the student to identify हना अब for example मैं noun teach करना चाहता हूँ तो मैं class में क्या लेके जाऊ according to brunner according to concept attainment model मैं जो noun teach करना चाहता हूँ यह लिखा हो नहीं है मेरे mind में यह मेरी planning है तो मैं एक example बच्चे को देता हूँ dog और दूसरी example देता हूँ कि बच्चा दूसरी example है जो मैं teach करना चाहता हूँ वो उससे related नहीं है उसको non example में रख रहे हैं यहां पर running अब dog है running है वो बच्चा इन में difference देखेगा कि difference क्या है इसको analysis की process बोलते हैं analyze कर रहे हैं फिर second example teacher वो कुछ dog के characteristics लिखेगा attribute लिखागा जो शुरू में बिलकुल गल्त होंगे अब teacher लिख दिया हाना तो यहां पर happy लिख दिया तो फिर वो इनको compare करता है आपस में जब तीन चार example पेश करते हैं example noun की mountain भी दे दिया इदर swimming step by step दे नहीं है फिर happiness आ गया fast आ गया अब क्या है कि बच्चा जो example है उनको भी आपस में compare करता है दूसरी से compare करता है तीसरी से compare करता है और उसको यह पता अब चल जाता है कि यह इसमें आपस में similarity है similarity इस similarity के base पर जो characteristics वो find करता है वो noun की परिभाशा होती है definition होती है और यह non example help करती है कि इस से ध्यान से दिखना इन से related similar है लेकिन वो noun की example नहीं है confuse करेंगी तो बच्चा इन से भी compare करता है और learn करता है कि similar related word से मेरे concept के कौन कौन से difference है हना तो यह non example उसका एक part है important part है यहाँ पर best example हमारे पास है for example बच्चे को happiness की example दी गई happiness और यहाँ happy लिखा है तो यह closely related है तो उसे यह दिखाई दे रहा है कि happiness is example of concept which the teacher want to teach me हना तो यह सही है और यह गलत है तो वो इसको भी compare करता है ऐसे वो deep learning और खुद meaning बनाता है वापस चलते हैं जाकर देखते हैं कि question में क्या पूछा गया है question में है कि teacher should ask एक यहां पर पढ़ ले शिक्षकों को संकल्पना को मजबूत करने के लिए विद्यार्थियों को अपने स्वैम से संकल्पना के उदहारनों और गैर उदहारनों की पहचान करने के लिए कहना चाहिए yes identify करनी है यहां पर वो पेश कर रहा है तो मा लिजे लिस्ट दे दी लिस्ट में से उनका कहना noun कौन से है और noun कौन से नहीं है word ऐसे thinking of example lead to strengthening the concept yes के एक जो example थी noun की थी चार थी उनमें similarity देखी तो वो strengthen होगा concept के वो सारे नाम है वो सारे यह हैं वो हैं वो characteristics लिखते हैं while non example tend to confuse the student अब वो confuse नहीं है वो knowledge generation है actually concept attainment model में brunner में that is why यहां से यह बात मुझे गलत साबित दिखाई रही है confuse नहीं कर रहे है वो और clarity के लिए confusion के जरीए बच्चे को आगे लेके जा रहे हैं और यही उसका brunner का concept attainment model का purpose था तो यह हो गया और यह हो गया गलत a is right a is true but r is false मैं तो fourth को चूज कर रहा हूँ अगर इसी को दूसरे ढंक से ऐसे सोचना है कि यह वाली जो statement है बिल्कुल correct है thinking of example lead to strengthening the concept while non example tend to confuse लेकिन confusion एक state है यह मैं कहना चाहता हूँ of gaining knowledge तो यह भी better बन सकता है both a and r नहीं यह वाली both a and r are true मतलब यह भी true है यह तो पकी बात है यह भी जैसे true मानी जा सकती है कि non example confuse करती है लेकिन यह इसकी explanation नहीं है not example यह वाली कारण क्या है कि यहाँ पर example and non example पेश करने के लिए identify करने के लिए कहा जा रहा है तो इसका मतलब है strengthening कर रही है तो इसका मतलब है के non example यहाँ पर कह रहे हैं के विरोध कर रहे हैं confuse कर रहे हैं तो इस वात का विरोध हो रहा है यहाँ पर that is why यह weak है यह थोड़ा strong एक्सट है general principle of learning suggest that student learn better if teacher first introduce over introduce concept overall अब overall को underline करूंगा क्यों क्यों क्योंकि यह defining term है बता रहा है कि इसमें कहा क्या जा रहा है and move on the entry cases of it यह मुझे समझ नहीं आया मैं हिंदी में पहले अवधारना को संपूरन रूप में परिचित कराया जाएगा फिर उसकी बरीकियां पर आया जाएगा तो यह क्या हो गई पहले यहां पर जाके बिताते हैं यहां पर य च्आन क्या होता हैं इंट्रीस कर दिया इंट्रीस क्या किया कि उसकी डैफिनेशं देदी डैफिनेशं देडी किया जिसको जीक बहते हैं जन्रियला-lusthan जान्रल कन्कूरोजन पहले देदिया भरीकियां का क्या मतलब है कि उसकी it example उसके जो एकपर इसका दूसरा शबत स्पैसिफिक भी आ सकता है जनरल से स्पैसिफिक की तरफ जाना है तो जी से जब पर्टिकुलर की तरफ जाते हैं इसको बोलते हैं डिड़क्टिव डिड़क्टिव रीजनिंग जो है मोस्ट रिजेक्टड प्रोसेस है आज की एजुकेशन में इसके ओल्ट इंड़क्टिव जो है येलो में लिखी है इंड़क्टिव ये एकसेप्टड है ये चुरू कहां से करना है specific particular example से शुरू करना है analysis करते हुए general conclusion की तरफ students ने करना है ये बट टीचर ने सिर्फ पेश करना है तो ये बैठ रहे है क्योंकि इसमें ये general से specific की तरफ जाने को कहा गया है that is why this is rejected overall से specific की तरह जा रहे हैं first discuss the concept in term of logic ये logic ने हमें कहा कि यार अच्छी बात कर रहे है reason ने कहा tag word में ये बताएगे हैं जब logic reason आएगा तो ये right answer होने की संभावना बढ़ जाती है and then granted opportunity तीसरी बात हाना to verify the ideas ओके मार तो पहले concept introduce किया ये देखिए क्या किया ये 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 बापस जाएंगे यहां पर पहले concept को introduce किया ये वाला हाना यहां आगे करके करते हैं पहले concept को introduce कर लिया ये हो गया now उसके के बाद discussion हो रही है discussion है अब discussion में क्या है कि students participate कर रहे है students participate कर रहे है एक दूसरे को idea देने और लेने के लिए free है जो वाइदास्तकी ने कहा था कि discussion interchange subject intersubjectivity का जो principle वो apply हो रहा है उसके बाद उनको verify करने के लिए कहा जा रहा है verify कि क्या ये जो conclusion हमने निकाले हैं कि ऐसे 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 noun होता है यही word होता है यह वर्ब होती है और यह इसमें different होता है तो उसको verify वो भी खुद करेंगे it means यहां पर वो general से particular की तरफ नहीं गए यहां से वो introduce करने की बजाए यह discovery discovery के discussion और verification जो बता रही है कि यह discovery learning की तरफ construction of knowledge की तरफ लेके जा रहे हैं तो कैसे होता है कि पहले noun जो overall concept था उस पर discussion discussion से वो general conclusion बनाते है general conclusion को वो verify करते है this is better option इसको tick लगाएंगे first discuss what is not known unknown क्या है to the student and then comes to what the student already knows उल्टा हो गया होना क्या चाहिए कि पहले बच्चे को आप जब B.Ed करते हो आपको समझाया जाता है आपको lesson planning में बताया जाता है क्या P.K. testing previous knowledge testing जो पहले से बच्चा known है के known क्या है known क्या है मान लीजिए ना उनके बारे में बताना है एक दो तीन चार ऐसी बातें बच्चे को पता है बच्चे को वर्ड जो प्रिजेंट किये जा रहे हैं उनके मीनिंग पता है ना तो उस नोन के ऊपर ऐसी discussion जा बात्चे जा interaction करेंगे कि unknown जो परिभाशा उनको पता नहीं थी examples पता नहीं थी example और non example में difference पता नहीं थे मतलब non say unknown की तरफ जाना था तो हमारा यह principle जो इसमें दिया गया वो क्या कह रहा है कि unknown से known की तरफ जाना है क्योंकि known जो है उसके उसको foundation as a use किया जाता है उसको उसके साथ link किया जाता है new knowledge को that is why यह भी गलत हो गया first introduce the concept and its symbolic form शुरू में symbolic form नहीं शुरू में concrete form प्याजे की theory first second third fourth यहां पर concrete operational है नहीं यहां पर abstract formal operational है तो concrete easy है down easy है जल्दी समझाता है जिसको हम छू सकते हैं देख सकते हैं examples को तो यह गलत हो गया from and then move towards physical form नहीं maximums क्या है concrete to abstract यह प्याजे की theory बता रही है concrete to abstract यहां abstract mean formal okay तो यहां क्या है यहां abstract to concrete यह उल्टा है यह वहला भी उल्टा है और यह right answer हमारे पास बच गया जिससे हम एक आंक हासल कर लेंगे next है a teacher wants to help her students to develop metacognitive skills metacognitive skills क्या होती है इसकी एक ही definition बहुत ज्यादा repeat होती है metacognition thinking thinking about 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 your own thinking फिर यहां thinking लिख लेना है यह रहा thinking ऐसे कैसे हो सकता है for example आप यह text पढ़ने लगे हो यह पैरा पढ़ना यह लिखा हुआ है ना तो आपने पहले think किया plan की रूप में plan किया ना के यार मैं जब यह पैरा पढ़ूँगा तो मैंने 20 मिनट में यह खतम कर देना है मैंने dictionary mobile नगदीक रख लिया है मैंने अपनी sister को भी साथ में बठा लेना है कि यह difficulty है उसको यह English आती है वो मेरी help कर दी यह मेरी strategies हो गई कि मैं इस strategy को use करूँगा तो अब यह पहले है thinking पहले work से पहले अब मैं पैरा पढ़ने लगा हूँ अब मैं इन strategy को use कर रहा हूँ फिर मैं think कर रहा हूँ कि यार जो मैंने यहां पर सोचा था कि 20 मिनट में कर लूँगा तो 10 मिनट हो गया क्या मैंने आधा कर लिया है क्या मैं जो strategy सोची थी वो काम आ रही है कि extra और strategy चाहिए तो आप सोचते हो progress के बारे में सोचते हो और यह सोचते हो strategy काम कर रही है अगर नहीं काम कर रही तो strategy को change करते हो strategy एड़ करते हो यह during work आप think कर रहे हो metacognition हो गया और यह end हो गया, खतM हो गया फिर आप evaluate करते हो तो यहां भी thinking है, क्या मैंने, मैं satisfying हूँ, मैंने error कौन सी की, मैंने best strategy मेरी कौन सी रही, क्या next time जो इस तरह का पैरा होगा, मुझे इसी strategy को follow करना चाहिए, या नई strategy कोई ढूंडनी चाहिए, तो thinking यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है, this is not about thinking, about thinking, और यह metacognition है, इस से बिलकुल related शबद है, self-regulated learning और reflection, दो बातें, इन से बिलकुल related है, लेकिन इन में difference है, which of the following strategy would be most effective, assigning the text of student to memorize, memorize आया, tag word में बताया था, यह गलत ही होता है, and encourage them to repeat, यह भी गलत होता है, information or text book, यह भी गलत होता है, text book हमेशा नहीं गलत होता है, text book से आप reflection भी कर सकते हो, अभी मैंने text book की example थी, वो meta organization भी हो सकती है, that is, यह बाकी memory के base पर इसको reject किया जा रहा है, providing student with detailed and prescriptive instruction for all learning, तो यह तो विद्यात्यों को सभी सीखने के कारें के लिए विस्तरित और निर्देश आत्मक, निर्देश प्रदान करना, यह हो गए कि यह teacher है, यह जो बोलेग आप student वही करोगे, it means teacher centered approach, it means transmission, तो यह भी गलत हो गया, यह भी गलत हो गया, यह भी गलत हो गया, encourage, good word, student to reflect आगया, reflect का मतलब क्या होता है, कि आपने यह experience किया, कोई भी cycle चलाने का है, book पढ़ने का है, experience किया, और experience कनने के बाद उस पर deep think over किया, कि यार मुझे कैसा लगा, अच्छा लगा, बुरा लगा, मैंने क्या गलतियां की, मैंने क्या अच्छा किया, मेरी कौन से strategy best रही, तो जैसे वहाँ thinking, overthinking है, यहाँ पर experience के ओपर thinking है, इतनी सी बात है, तो यह reflection है, यहाँ deep thinking होगी, बड़े question होगी, teacher रख सकता है, आपने सोचना है, तो यह best है, यहाँ टिक मैंने पहले से लगा दिया, on the own learning and evaluate their progress, हाई रभा, यह तो बहुत अच्छे शब्द है, evaluate है इसको ने छोड़ना, providing frequent grades and feedback to motivate students, grades ने यह weak कर दिया इसको, otherwise feedback is positive, feedback good होती है, तो best answer यह है, double tick लग ग गया, आगे चलते हैं, next question है, पंदर्मा question, यह रहा, in the context of inclusion, curriculum learning, most difficult question, इसको इस term का बोला जा सकता है, in the context of inclusion, inclusion mean inclusive education, inclusion mean के ऐसा environment जहां पर welcome to all है, सभी का स्वागत है, सभी को respect है, सभी को opportunity, सभी के साथ justice है, सभी को जो है, उनको नयाय मिल रहा है, और अगर कोई weak है, तो उसको extra help, equity, यहां discrimination, positive discrimination मिल रहा है, तो ऐसे environment में, curriculum learning expectations, और curriculum learning expectations, अब यह आपको confuse कर रहा होगा, कि curriculum learning expectation, यह क्या है, objectives, objectives इसको ऐसे याद रख लो, aims, objectives are the same, in dash, while in dash, they are different, अब हमारे पास option है, acceleration and enrichment, इस पर विचार करेंगे, कि acceleration क्या होती है, और दूसरा क्या था, acceleration and enrichment, तो यह gifted बच्चों के लिए, gifted बच्चों के लिए, educational program में, दो time यूज की जाती है, मान लीजिए, एक बच्चा बहुत ही, बहुत है, extra काम भी कर लेता है, जल्दी कर लेता है, class में करके बैठ जाता है, तो ऐसे बच्चे जो high achieve करता है, class में number one आता है, तो यह fifth class में है, fifth class में इसको क्या किया, उन्होंने जो school one किया, यार इतना है कि यह class में एक तरह से पिछड़ा हुआ लग रहा है, सिर्फ डिफरेंट लग रहा है, पिछड़ा नहीं है, तो बाकी बच्चों से match नहीं कर रहा है, तो उन्होंने क्या क्या है, इसकी sixth class skip करा के seventh तक ले गए, इसको बोलते हैं acceleration, उसकी speed बढ़ा दी, एक class ही miss कर दी, तो acceleration की और भी example है, यह easy और best example थी, यह दी, तो यहाँ एक बात है gifted जा रहे हैं, दूसरी है skip रवा रहे हैं, तो यहाँ पर तो ऐसी कोई बात ही नहीं है, inclusion की, कोई inclusion की बात ही नहीं हो रही, दूसरा है enrichment, अच्छा enrichment में क्या है, कि मान लिजे यही बच्चा है, जहाँ दो बच्चे, तीन बच्चे और हैं, उनको जो काम बाकी बच्चों को दिया गया, उसके extra उसी topic से, एक topic मान लिजे पढ़ाया गया, topic के बाद उसी topic पर plus work दिया गया, अच्छा उनको homework भी extra दिया जा रहा है, अच्छा उनको assignment, बाकी बच्चों का assignment मिली नहीं है, उनको एक project extra दिया, तो this is, these are examples of enrichment, के difficulty level उनका, उनको जो content teach करना है, उसका difficulty level बढ़ाया जा रहा है, तो enrichment क्या है, ऐसे vertical दिखाई ज्यादा दे रही है, और ये जो है, speed जो है, horizontal उसकी speed बढ़ाया जा रही है, ये difference पाए जा सकते हैं, तो यहां तो सीधी mismatching हो गई, के ऐसी कोई बात inclusion में आई न नेरी inclusion जब भी word आता है, तो mostly negatively deviated बच्चे, जैसे इशान था, उसको dyslexia की problem थी, reading, writing, arithmetic की problem थी, किसी को बच्चे को दिखाई नहीं देता, किसी का IQ कम है, कोई physically handicap है, तो वो negatively बच्चे, उनको inclusion के लिए problem होगी, ये तो gifted की सारी बात है, it means, के acceleration और enrichment gifted बच्चों की बात है, यहां पर उसके, वो irrelevant है, और इनको हम दोनों को delete कर देंगे, ये रहा, इसके लिए आपको पता होना चाहिए, acceleration और enrichment, ये question इसलिए important है, ये आपके बाकी concept को clear कर रहा है, अब ये है कि हाँ accommodation mean change करना, modification mean change करना, inclusion, जो weak बच्चे रहेंगे, उनके लिए कुछ change करना, तो फर्क क्या है, accommodation और, accommodation and modification दोनों में क्या है, change हो रहा है, लेकिन फर्क क्या है, इसमें ये सोचिए, आप बैटर रहोगे, कि यहाँ पर बच्चे की severe problem ज्यादा नहीं है, मतलब वो normal बच्चों से compete कर सकता है, अगर उसको extra कुछ provide कर दिया जाए, हना, कुछ extra दे दिया, यहाँ पर modification कहा है, बच्चे की problem इतनी ज्यादा severe है, कि उसको content में change, content को reduce करना, जैसे की reducing the length of written assignment for a student for a limited attention span, attention span की problem है, ज्यादा ध्यान नहीं दे सकता, focus नहीं है, जा IQ कम है, कोई भी ऐसा बच्चा, आपने क्या किया, यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर है कि audio book दे दी, उसको reading reading की problem थी, यह यहाँ जा रहे हैं, यहाँ पर, एक बच्चा है, यह रहा, और दूसरा रहा white वाला बच्चा, यह रहा, अब इस बच्चे को जो है, मालो इशान है, तो इसको reading की problem है, इसको reading device ने दिया गया, reading device जो है, electronic है, computer के साथ attach होके, हना, वो दे दिया गया, audio book दे दिगी, कि आप सुन लो, read नहीं हो, पता सुन लो, लेकिन तो expectation सेम रह रही हैं इसमें, तो यहाँ पर क्या है, कि यह बच्चा का attention span बहुत कम है, IQ जा बहुत कम है, बाकियों को assignment इतनी लंबी दी गई, 10 page की, लेकिन इसको कहा गया, कि बटा आप इतनी कर लो, it means content reduce कर दिया गया, माली जे ये एक lesson करवाया, तो इसे का, बाकियों को कहा, सारा करना है, इनको कहा कि आपने ये 5 ideas हैं, सिर्फ वही करने हैं इसमें से, तो यहाँ expectation down हो गई, ये बात वो कह रहे हैं, साफ साफ, और देखते हैं, अच्छा, accommodation में क्या होता है, accommodation में adjustment made to support the student learning while maintaining the same learning goal and standards, यहाँ पर expectation नहीं है, goals आ गया, standards आ गया, मैंने objectives लिखा था, यहाँ से question बना है, हना, समान goal रखे जाएंगे, change made to curriculum assessment to meet the needs of students with disability, तो change किये जा रहे हैं, लेकिन उनकी जो expectation जो हैं, वो बाकी बच्चों के बराबर नहीं रखी जा रही, ऐसी और हैं, learning goals, learning goals are, और example है, accommodation की, allowing the student to use calculator, इनको use करना कहा गया, लेकिन आपने उतने math के sum ही solve करने, आपसे objective, आपके goal, expectation, same है, यहाँ पर क्या है, providing shortened version of assignment, जो पीछे example देखिया हैं, providing written instruction in addition to verbal, हना, दो तरहें से mode में दे दी, एक तो लिखती रूप में और एक verbal रूप में, यहाँ पर क्या है, assign fewer math problem, उसके content को reduce किया जा रहा है, सिर्फ इतनी बात रखो, कि यहाँ assignment लंबी नहीं, छोटी कर दी गई है, यहाँ पर assignment छोटी नहीं की, उसको assignment को पूरा करने के लिए extra help की जा रही है, तो यह difference इसमें दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर right answer अब क्या होगा, साफ हो गया है, कि accommodation में, same रह रही हैं, यह रहा accommodation, same है, modification में, यहाँ पर modification आ गया, यह second, second वाला ठीक रहेगा, modification में expectation, goal different हो जाते हैं, इतने में से यह बना हुआ है question, ठीक है, thank you, बाकी next,